उन्होंने अनुछे 370 को हटाए जाने को एतिहास एक फैसला बताते में कहा था कि जो सपना अटल बिहारी वाजपी और करोडो देश भक्तों का था वो अब पूरा हो गया है सुनते हैं अटल जी ने कश्मीर और अखंड भारत पर क्या कहा था कलकत्ते के फुटपाथों पर जो आधी पानी सहते हैं उनसे पूछो पंदर अगस्त के बारे में क्या कहा थे पूखों को गोली नंगों को हतियार पिनाए जाते हैं सूखे कंठों से जेहादी नारे लगवाए जाते हैं लाहो और कराची ठाता पर मासम की है काली चाया पख्तूमों पर गिलगित पर है कब्गीन गुलामी का साया बस इसलिए तो कहता हूँ आजादी अभी अधूरी है कैसे उल्लास मनाओं मैं थोड़े जिन की मजबूरी है जिन दूर नहीं खंडित भारत को पुना खंड बनाएंगे जिन दूर नहीं खंडित भारत को पुना खंड बनाएंगे गिलगित सेगारों परवत्तक आजादी पर वो मनाएंगे उस्वन जिवस के लिए आज से कमर कसें बलिदान करें जो पाया उसमें खोन जाएं जो खोया उसका ध्यान करें बहुत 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 दनिवाओ